Hello and welcome. तो स्टूडेंट्स, आप सभी लोग जानते होंगे कि कल BG nd semester का रिज़ल्ट जो है वो डिक्लेयर हो गया था। तो उसमें मैक्सिमम स्टूडेंट्स को बैकलॉग यानी कि फेल हो गए हैं। तो आप सभी लोग जानते होंगे इससे पहले 5th semester का भी और 6th semester और 3rd semester का भी वही हाल है। तो क्या kashmir university वालों को ये इस पे थोड़ा सा ध्यान रखना है कि अक्सर बेशतर स्टूडेंट्स फेल क्यों होते हैं, क्योंकि आप सभी लोग जानते होंगे कि kashmir university इस टाइम इंडिया में बहुत ही टॉप रैंक पर थी पहले। तो आप सभी लोग जानते होंगे कि अब वो 50 टू 57 रैंक पर आ गई है, ठीक है। और वजह क्या है? वजह यही है कि उसकी रैंक इसलिए डाउन हो गई है जब उन्होंने ऐसा ही रिज़ल्ट निकाला है। आप सभी लोग इस टाइम सोच रहे होंगे कि इस टाइम के पेपर बच्चे करते नहीं है तो हम उनको मार्क्स क्यों देंगे। तो मार्क्स जिन्होंने नहीं किया तो उनको कोई गिला और शिकवा नहीं है, लेकिन जिन स्टूडेंटों ने अच्छा पेपर किया है, 60 में से आउट ऑफ 60 किए हैं या फिर पास मार्क्स किए हुए हैं थे पेपर में, तो फिर भी उनको यहाँ पर फेल रखा है, ठीक है। मैं आपको वो भी दिखाऊंगा कि किस कॉलेज में कितने स्टूडेंट्स फेल है। मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा 2nd semester में मसला क्या है और 5th 6th का भी मसला क्या है, वो भी मैं आपको आगे बता दूंगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले भाई की तरफ से इतनी ही छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक अगर आपने WhatsApp group ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी आपको, वहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हो। और उसके अलावा अभी तक आपने अगर हमारी इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं की है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर एग्जामिनेशन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद रिजल्ट्स पर क्लिक करेंगे। रिजल्ट पे हम BG nd semester का यहाँ पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर कॉलेज वाइज देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले अगर हम यहाँ पर सबसे बड़ा कॉलेज जो है <clears throat> देखेंगे, क्योंकि कोकरनाग भी अच्छा कॉलेज है या फिर बॉयज़ अनंतनाग भी अच्छा कॉलेज है, तो सबसे पहले हम कुपवाड़ा सोपोरा सबसे पहले हम एक कॉलेज यहाँ पर चूज़ करेंगे, तो आपको अंदाज़ा रहेगा कि पेपर कैसा आया था और स्टूडेंट्स ने यहाँ पर कितना ग्रेड लिया है, ठीक है। सबसे पहले हम यहाँ पर किसी कॉलेज, मुझे यहाँ पर समझ नहीं आ रहा किस कॉलेज का करूँ, तो अवंतीपोरा का करता हूँ या श्रीनगर का, ठीक है, अवंतीपोरा का, ठीक है। जब हम यहाँ पर व्यू पर क्लिक करेंगे, ठीक है, तो व्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो लेफ्ट हैंड साइड में, मैं आपको हाईलाइट भी करके दिखाऊंगा, लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पर यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो कितने स्टूडेंट्स फेल है। यहाँ पर किसी को भी पा, कोई भी स्टूडेंट यहाँ पर पास नहीं है, कोई भी। देखो पहले से ही देखते हैं हम, रोल नंबर की बात करेंगे। यहाँ पर फेल रिजल्ट दूसरा है पास, लेकिन इसके भी फाइव पॉइंट्स है। चलो पॉइंट मैटर नहीं करता, पास होना चाहिए, क्योंकि आपको मालूम है कि अब मेरिट पर कोई भी यहाँ पर सिलेक्शन नहीं होती, जो भी होता है रिटर्न आपको एग्ज़ाम देना पड़ता है। दूसरा तीसरा भी फेल, चौथा भी, जो भी आप देखो, अगर हम सेकंड पेज यहाँ पर क्लिक करेंगे सेकंड पेज पर, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। सेकंड पेज, ठीक है, देखो सेकंड पेज ये है। सेकंड पेज आप देख सकते हो अवंतीपोरा का जो डिग्री कॉलेज है उसका रिजल्ट कितना खराब। ऐसा ही नहीं, अगर हम मैं दूसरा कॉलेज भी दिखाऊंगा आपको पुलवामा, ठीक है ना, या फिर श्रीनगर, या फिर उसके बाद हम देखेंगे काजीगुंड, ठीक है, काजीगुंड पर भी क्लिक करेंगे, लेकिन यहाँ पर फाइव सेकंड्स दिखा रहा है कि इसका मतलब हम फिर से पेज पर जाएंगे, ठीक है। लेकिन बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पर रिज़ल्ट की। रिज़ल्ट इतना मतलब कि क्यों आ गया, इतना ख़राब क्यों आ गया? आप सभी लोग जानते होंगे कि हो सकता है कि उससे पहले आपने देखा होगा कि जो मसला हो गया था kashmir university के अंडर कि उनका जो डाटा था वो हैक हो गया था। तो जो भी रिज़ल्ट था उनका, हो सकता है वो रिज़ल्ट उनका ख़राब हो गया हो, या उनका रिज़ल्ट जो है वो फिर से जो है वो मतलब कि नया बना के देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर सवाल है कि आप करोगे क्या, जितने भी बैकलॉग स्टूडेंट्स हैं उनको करना क्या है, ठीक है। उनको करना कुछ नहीं है। अगर स्टूडेंट को तीन मार्क्स की ज़रूरत हो या थ्री मार्क या टू मार्क्स की ज़रूरत हो, वो क्या कर सकता है इसमें, वो रिवॉल्वेशन अप्लाई कर सकता है, ठीक है, उसके लिए, क्योंकि उसको मार्क्स देंगे, ठीक है ना। फोर टू फाइव तक रिवॉल्वेशन मार्क्स आपको देंगे, ठीक है। और अगर कोई स्टूडेंट ऐसा है जिनको टेन मार्क्स की ज़रूरत है तो उसको मेरी बाई की तरफ से रिक्वेस्ट है कि आप रिवॉल्वेशन ना भरे, आप डायरेक्टली किसी एग्ज़ाम के लिए तैयारी करें। दूसरा एग्ज़ाम जो होगा सेम का, सेकंड सेम का जो प्राइवेट एग्ज़ाम है वो जल्दी होगा, उसका नोट उसकी नोटिफिकेशन भी जल्दी आ जाएगी, तो उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो और नया एग्जाम दे सकते हो, ठीक है। और जितने भी पास स्टूडेंट्स हैं वो नीचे कमेंट करें, जितने भी फेल स्टूडेंट्स हैं वो भी कमेंट करें कि किस सब्जेक्ट में आपको आ, क्या रखा है, किस वजह से आपको फेल किया गया है, अगर आपने अच्छा पेपर किया हो, ठीक है। तो 6th semester का रिज़ल्ट उन्होंने कहा था कि उनका रिज़ल्ट दो तीन दिन में आ जाएगा, लेकिन आया नहीं है। तो उसके बाद उन्होंने 5th का भी ऐसा ही बोला कि उनका भी जल्दी आएगा, लेकिन यहाँ पर खाली nd semester का आ गया था, ठीक है। तो इंशाल्लाह जब 6th semester का आ जाएगा रिज़ल्ट, क्योंकि इवाल्यूएशन कुछ सब्जेक्टों का निकला है, आप आपने देखा होगा एक दो सब्जेक्ट का निकला है, लेकिन अप्रॉक्सीमेटली अभी सारे सब्जेक्ट का नहीं निकला है, ठीक है। जब निकलेगा तो इंशाल्लाह सबको पता चलेगा, ग्रुप्स में मैसेज करूंगा मैं और सब जो सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स है वहाँ पर भी मैसेज होती रहती है, सर्कुलेट होती है, तो सबको पता चलता है, ठीक है। तो ये वीडियो आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना होगा क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे फेल है। तो अगर आपने अपने कॉलेज में देखना है कि मेरे कॉलेज में कितने स्टूडेंट्स फेल हैं या पास है, तो यहाँ पर आप जब ऑफिशियल वेबसाइट पे और यहाँ पर आप अपना कॉलेज सेलेक्ट करके आप देख सकते हो मेरे कॉलेज में कितने स्टूडेंट्स फेल और पास है, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करना। भाई को दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।